बालों को तेजी से लंबा और घना करने का इससे आसान उपाय कहीं नहीं मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका roganusar में एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ। बाल हमारी सुंदरता का अहम हिस्सा होते हैं। बालों को सही पोषण ना मिलने से बालों की लंबाई कम होती है। आइए जानते हैं बालों को लंबा कैसे करें। रूखे और बेजान बालों का असर बालों की लंबाई पर भी होता है। यहाँ पर हम बात करेंगे बालों को जल्दी लंबा करने के उपायों के बारे में। जी हाँ, बाल इंसान के शरीर का एक अहम हिस्सा होते हैं और अगर बात की जाए महिलाओं की तो उन्हें अपने बाल काफी पसंद होते हैं। हर महिला चाहती है कि उनके लंबे, घने और काले बाल हों, लेकिन संभव नहीं होता। लेकिन इस असंभव को आज हम संभव बना देंगे। जी हाँ, कुछ लोग बाल की ग्रोथ और उनके झड़ने की समस्या से छुटकारा पाने के लिए चिकित्सक की भी सलाह लेते हैं। डॉक्टरी परामर्श के अलावा आप कुछ घरेलू उपायों से भी अपने बालों की देखभाल कर सकते हैं। कुछ घरेलू उपाय और थोड़ा सा आपकी आदतों में बदलाव बालों के लिए रामबाण साबित होगा। बाजार में बिकने वाले ज्यादातर उत्पाद दावे करते हैं, लेकिन उनसे फायदा होने के बजाय नुकसान अधिक होता है। दरअसल इन उत्पादों में रसायन का भरपूर इस्तेमाल किया जाता है, जिससे बालों को काफी नुकसान पहुंचता है। ऐसे में आप चाहें तो घरेलू उपायों को आजमाकर लंबे और खूबसूरत बाल पा सकते हैं। बालों को घना करने के लिए महिलाएं बाजार के कई प्रोडक्ट्स का भी इस्तेमाल करती हैं, लेकिन बावजूद इसके भी उनके बालों पर कोई फर्क नहीं पड़ता। बाल पतला होना और गिरना तब शुरू होता है जब उनका अच्छे से ध्यान नहीं रखा जाता। चमकदार बालों के साथ साथ हर कोई लंबे और मजबूत बाल रखना चाहता है, लेकिन आजकल कोई बालों के झड़ने की समस्या से परेशान है, कोई व्यस्त जीवन शैली, प्रदूषण और ऐसे उत्पाद जो आपके बालों को खराब करते हैं आदि बाल झड़ने के कारण होते हैं। अगर आप बालों की समस्या के लिए प्रभावी, सुरक्षित और आसान तरीका अपनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपकी पूरी तरह से मदद करेगी। बालों को लंबा करना इतना आसान नहीं होता, इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं जिससे कि आपके बाल 100% लंबे हो जाएंगे। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे और आपके लंबे बालों का सपना अधूरा रह जाए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर 1, आंवला। जी हाँ, आंवला बालों के लिए फायदेमंद होता है। वैसे तो आंवला विभिन्न रोगों के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन इससे बाल लंबे और काले करने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। इसके लिए आप चाहे तो इससे बनाने वाले चीज जैसे आंवले का अचार, आंवले का मुरब्बा, जूस इत्यादि प्रयोग कर सकते हैं। इसके प्रयोग से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं और बालों का झड़ना भी बंद हो जाता है। नंबर 2, मुल्तानी मिट्टी। जी हाँ, स्किन के साथ साथ बालों के लिए मुल्तानी मिट्टी काफी अच्छा माना जाता है। इससे आपके बाल सॉफ्ट, हेल्दी होने के साथ शाइनी भी होते हैं। इसके लिए आप 3 से 4 घंटे या फिर रात को सोने से पहले पानी के साथ इसे भिगो कर रख दें। सुबह नहाने से 1 घंटा पहले इसे अपने बालों में अच्छी तरह लगा लें। इसके बाद शैम्पू और कंडीशनर से बालों को धो लें। ऐसा करने से आपके बाल बहुत ही सिल्की और मुलायम हो जाएंगे। Number 3, aloe vera. जी हाँ, एलोवेरा में ऐसे काफी पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके बालों को मजबूत और चमकदार बनाए रखने में मदद करते हैं। इसके लिए एलोवेरा को काटकर उसके पत्ती के अंदर के जेल को निकाल लें और उसे अच्छे से धोकर बालों में लगाएं। अब जेल को 1 घंटे तक बालों में लगा रहने दें। उसके बाद किसी माइल्ड शैम्पू से बाल को धो लें। अगर आपके घर में एलोवेरा का पौधा नहीं है तो आप मार्केट में मिलने वाले एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 4, अमरूद। जी हाँ, अमरूद खाने में ही नहीं बल्कि बालों को बढ़ाने में भी काफी फायदेमंद होता है। इसके लिए आप अमरूद के पत्तों को पानी में डालकर 20 मिनट तक उबालें और फिर पानी को छान लें। उसके बाद अपने बालों को शैम्पू करें और सूखने दें। जब बाल पूरी तरह से सूख जाए तो अमरूद के पत्ते को छान कर निकाले गए पानी से बालों की मालिश करें। मालिश के 2-3 घंटे बाद गुनगुने पानी से धो लें। नंबर 5, बादाम। जी हाँ, बादाम तेल के साथ केला का उपयोग कर आप अपने बालों के लिए अच्छा हेयर मास्क तैयार कर सकते हैं जो आपके बालों को उत्कृष्ट पोषण देता है और बाल घने करने में काफी मदद करता है। इस बाल घने करने की विधि को आप अपने घर पर भी उपयोग कर सकते हैं और अपने बालों को सुंदर और मजबूत बना सकते हैं। यह बहुत ही आसान विधि है। इसके लिए आपको एक कटोरे में अच्छी तरह से पका हुआ केला लें और 15 ml बादाम तेल डालें और अच्छी तरह से दोनों को मिला लें। इस मिश्रण को आप अपने बालों में लगाएं। आप इस मिश्रण को अपने सिर में आधे घंटे तक लगा रहने दें। उसके बाद हर्बल शैम्पू से अच्छे से धुल लें। यह आपके बालों को पोषण देने के साथ साथ चमक भी प्रदान करता है। नंबर 6, नींबू। जी हाँ, आप हमेशा से ही नींबू के छिलके को फेंक देते हैं, मगर आपको पता है कि नींबू का छिलका आपके बालों के लिए कितना उपयोगी है। इसके लिए आप नींबू का छिलका और 15 से 20 करी पत्ते लें और इसे अच्छे से पीसकर अपने बालों में लगाएं और उसके आधे घंटे बाद बालों को अच्छे से शैम्पू कर लें। इससे आपके बाल बहुत ही तेजी से लंबे हो जाएंगे। नंबर 7, प्याज। जी हाँ, प्याज के जूस में सल्फर मौजूद होता है जो ऊतकों में कोलेजन के उत्पादन को बढ़ाता है और बालों को बढ़ाने में मदद करता है। यह बालों के विकास के लिए सबसे पुराना और सबसे प्रभावी उपायों में से एक है। इसके लिए सबसे पहले आप प्याज को छील लें और उसके टुकड़े काट लें। आप प्याज के टुकड़े को मिक्सर में पीस लें और पीसे हुए प्याज से जूस को निकाल लें। अब प्याज के जूस में रुई डालें और फिर रुई को अपनी जड़ों में लगा लें। अब इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही लगा हुआ छोड़ दें। फिर आखिर में अपने बालों को शैम्पू से धो लें। सही परिणाम पाने के लिए आप प्याज के जूस को अपनी जड़ों में एक हफ्ते तक जरूर लगाएं। नंबर 8, मेहंदी।
जी हाँ, मेहंदी बालों के लिए रामबाण का काम करती है। इसके लिए आप मेहंदी को लोहे की कढ़ाई में 1 से 2 घंटे के लिए भिगो के रख दें। इसके बाद आप इसमें आंवले का पाउडर और अंडा मिलाकर अपने बालों में अच्छे से लगाएं। बालों में लगी मेहंदी के सूखने पर आप अपने बालों को गुनगुने पानी और शैम्पू से धो लें। इससे आपके बालों की चमक बढ़ेगी। Number 9, green tea. जी हाँ, ग्रीन टी एंटीऑक्सीडेंट से समृद्ध होता है जो बालों को झड़ने से रोकने और बालों को बढ़ाने में मदद करता है। अन्य हर्बल टी का इस्तेमाल भी आप इसी तरह कर सकते हैं। इनके लाभ भी आपको इसी तरह प्राप्त होंगे। टी से बालों को धोने का इस्तेमाल कई लोगों ने किया होगा और अच्छा परिणाम मिलता है। अन्य टी जिनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं जैसे बैम्बू टी, बिच्छू बूटी टी, सेज टी और आप रोजाना पीने वाले काली चाय का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्म पानी को टी बैग को डालकर 7 से 8 मिनट के लिए गर्म पानी में टी बैग को डालकर रखें। अब ग्रीन टी को गुनगुना होने के बाद अपनी जड़ों में रुई से लगाएं। आधे घंटे के लिए इसे ऐसे ही लगा हुआ छोड़ दें। फिर अपने बालों को ठंडे पानी से धो लें। ग्रीन टी का इस्तेमाल जब भी आप अपने बालों को धोने वाले हों उससे आधे घंटे पहले बालों में इसे लगा रखें। नंबर 10, मेथी के बीज। जी हाँ, बालों को झड़ने से रोकने और उसे बढ़ाने के लिए मेथी प्रभावी रूप से काम करता है। मेथी में प्रोटीन, आयरन और निकोटिनिक एसिड होता है जो बालों की जड़ों के साथ साथ बालों के रोम छिद्रों को भी मजबूत बनाता है। मेथी में प्राकृतिक तेल होता है जो बालों को टूटने से बचाता है और उनमें चमक लाता है। दोस्तों, हमारे द्वारा बताए गए नुस्खों में से आप किसी एक नुस्खे का प्रयोग करें। अगर वो नुस्खा आपके बालों पर सूट नहीं करता है तो आप दूसरे नुस्खे का प्रयोग करें। आप ऐसे ही नुस्खे को बदल बदल कर प्रयोग करते रहें जब तक कि आपके बालों पर किसी एक नुस्खे का प्रयोग सूट न करने लगे।